आज की जो हमारी वीडियो है इसके अंदर हम लोगों ने temporal lobe को स्टडी करना है। इससे पहले हम लोग फ्रंटल और पराइटल लोब की वीडियोस बना चुके हैं, काइंडली उनको आप हमारे चैनल के ऊपर देख सकते हैं, ठीक है। Temporal lobe के इंपॉर्टेंट एरियाज़ जो हम लोग स्टडी करेंगे उनके अंदर नंबर वन है जी प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स और नंबर टू है ऑडिटरी एसोसिएशन कॉर्टेक्स, ठीक है। इनको हम डिटेल के साथ पढ़ेंगे। इसके इंपॉर्टेंट gyri के अंदर हमारे पास सुपीरियर temporal gyri, middle temporal gyri और इंफीरियर temporal gyri होता है। यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आपको लेटरल व्यू brain का दिखाई दिया होगा, दे रहा होगा, ठीक है। इस लेटरल व्यू के अंदर हम लोग सेरिब्रल हेमिस्फीयर को देख रहे हैं। cerebral cortex का एरिया आपको नज़र आ रहा होगा। जो येलो लेबल के साथ आप लोगों को एरिया नज़र आ रहा है वो है जी हमारे पास temporal lobe, ठीक है। Temporal lobe के हमारे पास जायराए जो उनसे हैं वो सबसे ऊपर आप लोगों को एक टाइट जायराए नज़र आ रहा होगा जिसे हम सुपीरियर टेम्पोरल जायराए कहते हैं। उसके नीचे आप लोगों को मिडल temporal gyri और सबसे नीचे इंफीरियर temporal gyri नज़र आ रहा होगा। अब हम लोग एक एक करके तमाम इंपॉर्टेंट एरियाज़ को स्टडी करते हैं। सबसे पहले है जी हमारे पास primary auditory cortex. Primary auditory cortex क्या है? ये हमारे पास superior border of superior temporal gyrus के ऊपर मौजूद होता है। ये स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को सुपीरियर temporal गायरस आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। इसका सुपीरियर बॉर्डर जो है वो यहाँ पर मौजूद होगा, ठीक है। इसके डीपली हमें एक गायरस देखने को मिलता है। एक्चुअली में वो दो gyri होते हैं जिनको हम लोगों ने कलेक्टिवली कहा है हेशल gyri, जो कि हमें आम तौर पे सुपरफिशियली नज़र नहीं आते, डीपली नज़र आते हैं। इस बात को समझने के लिए हमारे पास ये क्रॉस सेक्शनल व्यू है। हम लोगों ने यहाँ से brain को कट किया इस एरिया से और हम लोग डीपली देखने लगे हैं कि कहाँ पे हमारे पास हेशल्स gyri मौजूद होते हैं। तो ये एक्सटर्नल साइड पे हमें सुपीरियर temporal gyri हमें नज़र आ रहा है यहाँ पे करके। इसके डीपली अगर हम जाते हैं तो इस पोर्शन के अंदर ये एरिया मौजूद होता है जिसे हम कहते हैं हेशल्स gyri, जो कि हमारे पास प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स का फंक्शन परफॉर्म करता है। प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स का फंक्शन जो होता है वो हमारे पास ऑडिटरी इनपुट को जो है ये रिसीव करता है मीडियल जेनिकुलेट बॉडी से। मीडियल जेनिकुलेट बॉडी थैलेमस का एक पोर्शन है। जब हम लोग थैलेमस को पढ़ेंगे उसका एक पोर्शन होगा मीडियल जेनिकुलेट बॉडी। ये तमाम रिलेशनशिप होता है हमारे पास ईयर से लेकर प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स तक ये पाथवे होता है जिसको हम लोग डिटेल के साथ ऑडिटरी पाथवे में डिस्कस करेंगे। जब इंफॉर्मेशन इस एरिया के अंदर आती है, प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स के अंदर आती है, तो जितनी भी हियरिंग की इंफॉर्मेशन होती है वो यहाँ पे आके इंटरप्रेट की जाती है, ठीक है। अब इंजरी हो जाती है तो जाहिर सी बात है हमें जो साउंड जो सी हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है वो हम लोग इंटरप्रेट नहीं कर पाएंगे, ठीक है, तो डीफनेस हो जाएगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात क्या है, इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमारे पास, मैंने आपसे कहा प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स जो है वो हमारे पास इंफॉर्मेशन ले रहा है मीडियल जेनिकुलेट से। मीडियल जेनिकुलेट से हमारे पास राइट और लेफ्ट ईयर की इंफॉर्मेशन आ रही है, लेकिन लाइट राइट और लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर दोनों तरफ हमारे पास प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स मौजूद है और वो दोनों ईयर्स की इंफॉर्मेशन ले रहा है, राइट ईयर की भी और लेफ्ट ईयर की भी, ठीक है। दोनों ईयर्स की इंफॉर्मेशन राइट साइड पे भी जा रही है, राइट प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स में भी, और दोनों ईयर्स की information left primary auditory cortex के अंदर भी जा रही है, ठीक है। तो अगर राइट हेमिस्फीयर डैमेज होता है तो जो लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर है वो उसका प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स सारा काम संभाल सकता है। एफिशिएंसी कम हो जाएगी लेकिन वो संभाल सकता है किसी हद तक, ठीक है। कंप्लीट डिफनेस नहीं होगी। कंप्लीट डिफनेस कब होगी? जब हमारे पास जो है बायलेटरल इंजरी होगी, ठीक है। बायलेटरल इंजरी का क्या मतलब है? दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर के प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स डैमेज हो गए हैं, जिससे हमारे पास एक डिफनेस होती है जिसे हम कहते हैं कॉर्टिकल डिफनेस, क्योंकि इसके अंदर कॉर्टेक्स ही इन्वॉल्व है, ठीक है। जबकि यूनिलेटरल साइड के ऊपर अगर डैमेज होता है तो हमारे पास कंप्लीट डिफनेस हमें देखने को नहीं मिलती। ये था हमारे पास प्राइमरी ऑडिटरी कॉर्टेक्स। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास auditory association cortex. Auditory association cortex क्या था? Auditory association cortex posterior part of superior temporal gyrus के ऊपर मौजूद होता है। ये है अगेन हमारे पास सुपीरियर टेम्पोरल गायरस, ये वाला तमाम का तमाम पोर्शन, इसका पोस्टीरियर हिस्सा ये यहाँ पे हमारे पास ये ऑडिटरी एसोसिएशन कॉर्टेक्स मौजूद होगा, ठीक है। इसका फंक्शन क्या होता है? डोमिनेंट साइड पे, यानी कि हमें पता है कि राइट साइड ऑफ बॉडी जो है वो लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर से कंट्रोल होती है। जितने भी राइट हैंडेड पीपल होते हैं उनका डोमिनेंट पोर्शन क्या होता है? लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर, ठीक है। तो डोमिनेंट हेमिस्फीयर जो सा होगा मोस्टली लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर, ठीक है। उस को हम लोग क्या कहते हैं? उस ऑडिटरी एसोसिएशन कॉर्टेक्स के एरिया को हम लोग एक ख़ास नाम देते हैं जिसे हम कहते हैं wernickes area. यहाँ पे एस भी आएगा, wernickes area, ठीक है। दोबारा से मैं बताता हूँ, ऑडिटरी एसोसिएशन कॉर्टेक्स हमारे पास पोस्टीरियर साइड पे सुपीरियर टेम्पोरल गायरस के ऊपर मौजूद है। जो डोमिनेंट cerebral cortex होगा उसके अंदर ये एक ख़ास वर्क परफॉर्म करता है जो है इंटरप्रिटेशन ऑफ साउंड के रिलेटेड, ठीक है। उस एरिया को हम लोगों ने क्या कहा? wernickes area कहा, ठीक है। wernickes area दोनों साइडों पे मौजूद नहीं होगा, डोमिनेंट एरिया के अंदर मौजूद होगा, ठीक है। अब इस wernickes area का फंक्शन क्या होगा? ये लैंग्वेज की कंप्रीहेंशन के अंदर, कंप्रीहेंशन ऑफ साउंड्स के अंदर हमें हेल्प आउट करेगा। जितने भी वर्ड होते हैं उनको कंप्रीहेंड करना, लैंग्वेजेस को कंप्रीहेंड करना, ये तमाम की तमाम फंक्शंस जो हैं वो इस एरिया के होंगे। आगे से ये कनेक्ट होता है brocas area के साथ। brocas area हम लोगों ने फ्रंटल लोब के अंदर पढ़ा था, उसको डिटेल से पढ़ने के लिए आप फ्रंटल लोब की वीडियो देख सकते हैं। brocas area हमारे पास फ्रंटल लोब के इस पोर्शन के अंदर मौजूद है, ठीक है।
इंफीरियर फ्रंटल गायरस के अंदर मौजूद होता है, ठीक है, पोस्टीरियर साइड पे। तो ये brocas area है और यहाँ पे हमारे पास सुपीरियर टेम्पोरल गायरस के अंदर हमारे पास wernickes area मौजूद है। इन दोनों का कनेक्शन होता है, इन दोनों का आपस में कनेक्शन होता है। brocas area आप लोगों को पता है मोटर एक्टिविटी परफॉर्म करता है जिससे हम स्पीच कर सकते हैं, और wernickes area मैंने आपको बताया ये कंप्रीहेंशन में, अंडरस्टैंडिंग में वर्ड्स की हेल्प आउट करता है। तो इन दोनों का कनेक्शन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है और ये कनेक्शन एक वाइट मैटर के बंडल के थ्रू होता है जिसे हम कहते हैं आर्कुएट फैसिकुलस। आर्कुएट फैसिकुलस ये आप लोगों को ये लाइंस नज़र आ रही होंगी, ठीक है। ये वाइट मैटर की लाइन बंडल्स होते हैं जो कि कनेक्ट कर रही होती हैं। अब ये लाइंस हमारे पास कहाँ से गुजर रही हैं? हमारे पास पराइटल लोब के एरिया से गुजरती हैं, ठीक है। पराइटल लोब में अगर इंजरी होती है तो आर्कुएट फैसिकुलस जो उनसे होते हैं वो डैमेज हो जाता है, ठीक है। तो हमारे पास स्पीच रिलेटेड प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। ये आप लोगों ने याद रखना है। और इस एफेजिया को हम लोग कहते हैं कंडक्टिव कंडक्शन एफेजिया, ठीक है। एफेजिया होता है इनएबिलिटी टू स्पीक। तो मुख्तलिफ़ किस्म के एफेजिया होते हैं जिनमें से अगर आर्कुएट फैसिकुलस डैमेज हो जाए तो हम उसे क्या कहते हैं? कंडक्शन एफेजिया, ठीक है। इसके अलावा अगर इस पोर्शन के अंदर इंजरी हमें देखने को मिलती है डोमिनेंट साइड के ऊपर, ठीक है, तो हमें डोमिनेंट साइड के ऊपर हमें पता है wernickes area मौजूद होता है, तो हमें क्या देखने को मिलेगा? wernickes aphasia देखने को मिलेगा, ठीक है। wernickes aphasia के अंदर क्या होता है, हम लोग साउंड जो वर्ड्स होते हैं उनको सही तरीके से अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, इससे हमारी एबिलिटी ऑफ स्पीकिंग जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है, ठीक है। अगर नॉन डोमिनेंट साइड पे इंजरी हो तो हमें एक कंडीशन देखने को मिलती है जिसे हम कहते हैं एप्रोसोडिया। एप्रोसोडिया के अंदर क्या होता है, हम डिफरेंट टोन्स ऑफ वॉइसेस को हम रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते, ठीक है। हमारी रोबोटिक साउंड हो जाती है, टोन चेंज होता है, हो जाती है बॉडी पर्सन की, ठीक है। तो ये कंडीशन होती है एप्रोसोडिया। तो that's all for that video, thanks a lot for your time. मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हम लोग रोज़ाना वीडियो लाते रहते हैं। Thanks a lot for your time.